Hello guys welcome back this is Sanjiv Pandey आप देख रहे हैं एडुहैप और आज हम बात करने वाले हैं कि टेंथ क्लास की टर्म टू की पूरी साइंस हम कैसे तीस दिन में कर सकते हैं बढ़िया तरीके से, ठीक है? अब बात यह है कि term 1 में हमको सिलेबस लगभग इतना ही से थोड़ा कम ही होगा और हमको आधे से ज्यादा साल मिला था, ठीक है ना? यहाँ पर टाइम बहुत कम मिला है और उस हिसाब से सिलेबस you can say कि भाई अच्छा खासा सिलेबस है। तो कैसे इसको करा जाए वो एक चैलेंज है और बच्चे लगातार इस चीज को लेके परेशान है। तो मैं आपको एक मतलब बढ़िया टेक्निक बताऊंगा, पूरा फ्लो बताऊंगा आप कैसे इसको कर सकते हो चैप्टर वाइज, ठीक है? तो शुरू करते हैं भाई साहब, क्या-क्या सिलेबस में है आपके, तो यहां पर देख लो। पहले टेंथ साइंस टर्म टू की बात कर रहे हैं हम। फिजिक्स में इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिक इफेक्ट, इसमें थोड़ा सा रिडक्शन है, जैसे आपको पता होगा, तो यहां पर कुछ डिलीशन है, ठीक है, मैग्नेटिक इफेक्ट वाले में। इसके बाद केमिस्ट्री की बात करें तो कार्बन कंपाउंड्स, ठीक है, वहां पर भी कुछ डिलीशन है, आईयूपीएसी और उसके आगे वाला हिस्सा, ठीक है, इसके अंदर जनरेटर वाला हिस्सा, ठीक है, और वो डोमेस्टिक सर्किट वाला। फिर पीरियोडिक क्लासिफिकेशन, देन बायोलॉजी में है हमारे पास how do organisms reproduce, heredity, ठीक है, इसमें एवोल्यूशन डिलीट कर दिया गया है, एंड our environment Chintu सा चैप्टर। जो मैंने रेड में मार्क करा है वो थोड़ा सा लाइक, थोड़ा ज्यादा मेहनत करने वाला, ज्यादा आप कह सकते हो जहां पर आपको एफर्ट ज्यादा डालने पड़ेंगे, टाइम ज्यादा डालना पड़ेगा, ठीक है। अब जैसे हम, मैंने थोड़ा सा उसको उस हिसाब से ग्राफिक दे रखा है, जैसे इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर अपने आप में इसको, जैसे term 1 में लाइट चैप्टर था, लगभग वैसे इलेक्ट्रिसिटी है, हालांकि यहां पर ज्यादा फॉर्मूलाज हैं, साइन कन्वेंशन जैसी कोई चीज नहीं है तो उतना परेशान नहीं होगे, बट उतने फॉर्मूलाज को ध्यान में रखना और एक दूसरे को, जैसे दो से दो या तीन फॉर्मूलाज को मिला के भी एक सम आ सकता है, तो वो चीज को आपको मतलब वो हिसाब से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी कंसेप्ट को, ठीक है। तो यू हैव इलेक्ट्रिसिटी। अब मैंने ये क्या लिखा हुआ, तो ये नंबर ऑफ आवर्स है जो आपको text book, deep text book जो आप पढ़ोगे उसमें आपको इन्वेस्ट करना है, ठीक है। तो जैसे अब इलेक्ट्रिसिटी है तो भाई आठ घंटे लगाओ, आराम से इन डेप्थ पढ़ो उसको, ठीक है, चाहे उन इन टेक्स्ट क्वेश्चंस भी हो, कोई भी हो, आठ घंटे में आराम से हो रहा है। तो ऐसा नहीं कि सर मैराथन आठ घंटा एक साथ करना, ऐसा नहीं है, ठीक है। मान लो कि आपने अगर चार दिन में भी दो दो घंटा अगर स्पेंड किया, बहुत अच्छे तरीके से चैप्टर होगा। मतलब कि फ्लो क्या होगा, वीडियो और टेक्स्ट बुक को कैसे हम मैनेज कर सकते हैं वो बताऊंगा मैं, ठीक है। बस आवर्स देख लो जो टेक्स्ट बुक में स्पेंड करने हैं। मैग्नेटिक इफेक्ट में पांच घंटे, रिप्रोडक्शन में चार घंटे, आ, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स में चार घंटे, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन में चार घंटे, हेरिडिटी मतलब चार घंटे काफी ज्यादा हो गए, सिर्फ हेरिडिटी वाला हिस्सा ये, इसमें एवोल्यूशन जो एक लंबा पार्ट था वो हटा दिया गया है। और अवर एनवायरनमेंट के लिए एक घंटा भी काफी ज्यादा है, क्योंकि वैसा जो टॉपिक उसके अंदर चीजें हैं ना वो आपने पहले से पढ़ रखी है, आपको देखोगे तो रिविजन काइंड ऑफ फील आएगा, ठीक है। अब कुल मिला के जो यहाँ पर होते हैं, आप इसको टोटल करोगे तो थर्टी आवर्स आ रहे हैं, ठीक है, of your text book reading, जहां पर एकदम line to line in depth समझते हुए कर सकते हो आप इसको, ठीक है। अब आते हैं कि भाई फ्लो क्या होना चाहिए, क्या हमको पहले टेक्स्ट बुक पढ़नी चाहिए? तो मेरे हिसाब से नहीं।
आपको क्या करना है कि वन शॉट वीडियो जो अपने बने हुए हैं, चाहे आप टारगेट 95 प्लस देखो, चाहे आप दबंग सीरीज वाली देखो, चाहे आप आ, किसी और चैनल का वन शॉट वीडियो जो आपको पसंद आ रहा है, ठीक है, वो आप देख सकते हो। और मतलब कोशिश करो कि कम समय में ज्यादा जो कंटेंट आपको मिल जाए, ठीक है, तो आप उस हिसाब से देख सकते हो। दो घंटा अगर आप थोड़ा सा वीडियो देखने में एक्सपर्ट हो चुके हो, सुनने में एक्सपर्ट हो चुके हो, तो 1.5 की स्पीड में आराम से आप मतलब दो घंटे से कम टाइम में भी कवर कर लोगे। ओके, then एक बार वन शॉट वीडियो हो जाता है, उसके बाद आप और टेक्स्ट बुक रीडिंग में जो मैंने बताया वो आपको वीडियो के बाद में आना है, ठीक है, जिसका टाइम मैंने ऑलरेडी अलॉट कर दिया हुआ है, ये चैप्टर वाइज मैंने टाइम दिया हुआ है, ठीक है। जैसे एवरेज में कोई ऐसा बड़ा चैप्टर भी है तो ये इतने टाइम में मैक्सिमम हो जाएगा, तो ये दो घंटा है, छोटे चैप्टर्स में एक घंटा या उससे भी कम टाइम में हो जाएगा, ठीक है। Then you have in text exercise और एग्जाम्पलर, ठीक है, ये वो चीज है जो शायद काफी बच्चे मिस कर देते हैं, तो इसको आप अच्छे से इसके अंदर भी टाइम स्पेंड करना है ऑन एन एवरेज, ठीक है, या फिर आप कहो मैक्सिमम कोई चैप्टर में आपको अगर टाइम लगेगा ना ये सब करने में, ठीक है, तो दो घंटा, ठीक है, ये एवरेज टाइम पकड़ रहे हैं। मान लो अगर इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में आपको ज्यादा टाइम लग जाता है तो अवर एनवायरनमेंट में कम ही टाइम लगेगा, ठीक है। इसके बाद पीवाईक्यू प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में वन एंड हाफ आवर का टाइम पर चैप्टर, एमसीक्यू में वन एंड हाफ आवर का टाइम। एमसीक्यू आप वेरियस सोर्सेज से कर सकते हैं, अपनी एड्यू बुक term 2 की आ चुकी है, डिस्क्रिप्शन में वो भी आपका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। <clears throat> तो ये अगर आप टोटल करो दो घंटे, दो घंटे चार हो गए, और फिर ये डेढ़ डेढ़ तीन, चार तीन सात हो गए। एडिशनली मतलब इसका टेक्स्ट बुक का प्लस एडिशनली यहां पर हमने सात घंटे पर चैप्टर दिए, तो ये कितना हो गया, सात घंटे पर चैप्टर, और टोटल देर आर कितना चैप्टर है, दो ये, दो ये, तीन ये, सात चैप्टर्स हो गए ना, तो कितना हो गया लगभग 49, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं मैक्सिमम टाइम के हिसाब से चल रहा हूँ, ठीक है। आप अगर छोटे चैप्टर्स को अगर हिसाब किताब लगाओगे ना तो 30 घंटे ही लगभग होते हैं वो, ठीक है। तो 30 घंटे यहां पर टेक्स्ट बुक रीडिंग में और 30 घंटे जो वीडियो और क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने में, टोटल कितना हुआ भैया, हिसाब लगाओ, 60 घंटे हो गए। 30 दिन में 60 घंटे, यानी 2 घंटा अगर आप एक दिन में स्पेंड कर देते हो ना, तो आपका बहुत ही क्लीन तरीके से साइंस हो जाता है। तो जो लोग बोल रहे हैं कि नहीं होगा, मेरे हिसाब से अगर आप प्रॉपर कंसिस्टेंसी से कर रहे हो ना, बहुत इजीली हो जा रहा है, ठीक है। और उसके बाद अगर आप मतलब उसके बाद जो रिवीजन का जो एफर्ट लगेगा ना, बहुत कम होगा वो। तो इसको अच्छे से फॉलो कर सकते हो आप, लेकिन ये चीज ना भूलेंगे, पहले video then go for the reading part, वो बहुत मतलब उससे क्या हो जाएगा, तुम्हारा अंडरस्टैंडिंग का स्पीड बढ़ेगा, तो उतना टाइम कम जाएगा। आप टेक्स्ट बुक पहले पढ़ोगे फिर वीडियो बाद में देखोगे तो जो वीडियो देखने का एडवांटेज है वो नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। कोई और डाउट हो, दिक्कत हो तो आप कमेंट करके बताइए। लगातार वीडियोस आते जा रहे हैं आपकी डिमांड पर, ठीक है। Thank you for watching, all the best, bye bye.